खुशामदीद दोस्तों, राम राम सलाम। मैं Dharampal malik जींद से हूँ। आज की हमारी वीडियो का विषय है Biography of Rao Balbir Singh. ये राय बहादुर Rao Balbir Singh जो Rewari के रहने वाले थे, Rewari के राजा थे। उनको जो है नी राजा ऑफ Rewari भी कहा जाता है। उनको चिरागे यदुवंशी भी कहा जाता है। आज हमने पहली वीडियो अहिरवाल के ऊपर Rewari रियासत की बनाई थी, दूसरी Biography of Rao Tularam जी की बनाई थी। आज हमारी ये Rao Balbir Singh जी के ऊपर तीसरी वीडियो है। आज मैं बताऊंगा ये हरियाणा के इस इलाके को Rewari, महेंद्रगढ़, नारनौल, गुड़गांव को अहिरवाल कहा जाता है। ये अहीर एक जाति है। अहीर शब्द कहाँ से आया? संस्कृत के आभीर शब्द से अहीर शब्द बना है, जिसका मतलब होता है फियरलेस, नीडर, जो किसी से नहीं डरता हो। और अहीरों का काम भी एक मार्शल कम्युनिटी की तरह से जो नहीं खेती करना और फौज में लगना है। ये एक मार्शल कम्युनिटी है। अठारह सौ सत्तावन के अंदर इस इलाके के अहीरों ने सोलह नवंबर अठारह सत्तावन को राव तुलाराम जी के नेतृत्व में नसीबपुर की लड़ाई लड़ी थी, जो हरियाणा की सबसे बड़ी लड़ाई थी, और उसके अंदर अहीरों का बहुत ज्यादा नुकसान हुआ था। परिणाम स्वरूप अंग्रेजों ने अहीरों के फौज के अंदर भर्ती के ऊपर रोक लगा दी। लेकिन फर्स्ट वर्ल्ड वार उन्नीस सौ चौदह से उन्नीस सौ अठारह के बीच में राय बहादुर Rao Balbir Singh जी ने दोबारा जो नी अंग्रेजों को मनाया और इस कम्युनिटी को जो नी मार्शल, मार्शल कम्युनिटी डिक्लेयर करवाया। और फ-, फर्स्ट वर्ल्ड वार के अंदर अनेक यादव भाइयों ने पर-, प्रथम विश्व युद्ध के अंदर भाग लिया और अंग्रेजों को जीत दिलवाई। यादव शब्द कहाँ से आया? श्री कृष्ण जी भगवान को यदुवंशी कहा जाता है और अहीर लोग अपने आप को श्री कृष्ण जी भगवान के वंशज कहते हैं, इसलिए यदुवंश से ही यादव शब्द आया। बहुत से भाई अपने नाम के पीछे यादव लिखते हैं। अब आया राव। राव साहब भी कहते हैं अहीरों को। ये राव जो नहीं सबसे पहले राव का खिताब राजा गुजरमल को मिला था। राजा गुजरमल जो नहीं वो सत्रह सौ उनतालीस से सत्रह सौ पचास तक उनका राज था और वो Rewari रियासत का अहीरों का स्वर्ण काल था। उसके अंदर जो नहीं हिसार, हांसी, भिवानी, दादरी, महेंद्रगढ़, नारनौल, Rewari और राजस्थान का कुछ भाग अलवर का डिस्ट्रिक्ट का, ये सब जो नहीं राव राजा गुजरमल के नीचे आते थे। राव राजा गुजरमल जो को राव बहादुर की उपाधि जो नहीं मोहम्मद शाह रंगीला ने दी थी। राव का मतलब होता राजा, राव का मतलब होता महायोद्धा, ये कहते हैं ईरानी भाषा का शब्द है राव। और यही इसी यही उपाधि अंग्रेजों ने राय बहादुर जो ने बलबीर सिंह जी को भी दी थी।
मैं यहाँ ये स्पष्ट कर दूं कि राव गुजरमल जी राव बालकिशन के छोटे भाई थे और राव बालकिशन जी जो नहीं वो सत्रह सौ उनतालीस के अंदर जब नादिर शाह ने भारत के ऊपर आक्रमण किया, करनाल की लड़ाई के अंदर वो बड़े बहादुरी के साथ लड़े थे और 24 जनवरी अठारह सत्रह सौ उनतालीस को लड़ाई के मैदान में ही अपने साथियों के साथ शहीद हो गए थे। इस तरह से ये अहीर, अहीर कम्युनिटी शुरू से ही एक लड़ाका कम्युनिटी रही है और खेती बाड़ी करने वाली कम्युनिटी है। एक कहावत भी है, अहीर जिसे खेती की तदबीर, जो खेती के काम में कुशल है, जो एक रेतीली मिट्टी को भी सोना बना देता है, उसे ही अहीर कहते हैं। और जो नहीं अहीरवाल को हरियाणा का इजराइल भी कहा जाता है। आजकल खेती बाड़ी जो नहीं फवारा सिस्टम से होती है और बड़ा खुशहाल इलाका है। सन 1803 के अंदर जब अंग्रेज लोग हरियाणा के अंदर आए तो यहाँ के राव तेज सिंह Rewari के जो वो राजा थे, वो मराठों के दोस्त थे और मराठों में और अंग्रेजों में लड़ाई हुई। मराठों की तरफ से राव तेज सिंह जी लड़े, लेकिन मराठों की हार हो गई। 30 दिसंबर 1803 को सरजन सरजी अंजन गांव की संधि के अनुसार, ट्रीटी के अनुसार यह इलाका दौलतराव सिंधिया ने अंग्रेजों को दे दिया। फलस्वरूप राव तेज सिंह की रियासत को फॉरफिट कर लिया, जब्त कर लिया और उसका कुछ भाग तो जो यमुना नदी से पूर्व में था उन्होंने अंग्रेज राज्य में मिला लिया और इधर का इलाका जो है नी भरतपुर के राजा रणजीत सिंह को दे दिया। लेकिन कुछ समय के पास बाद अंग्रेज उससे भी नाराज हो गए। इसलिए महेंद्रगढ़ के डिस्ट्रिक्ट गजटियर के अनुसार अट्ठावन गांव की जागीर जो नहीं वो राव तेज सिंह को दे दी। लेकिन हिस्टोरियन के सी यादव लिखते हैं कि ये जागीर सतासी गांव की थी। राव तेज सिंह के तीन पुत्र थे, राव पूर्ण सिंह, राव नत्थू सिंह और जोनी राव जवाहर सिंह। राव पूर्ण सिंह के पुत्र राव तुलाराम जी थे। राव तुलाराम जी जोनी वो अठारह सत्तावन के बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर थे और अफगानिस्तान के अंदर 23 सितंबर अठारह को आज़ादी की लड़ाई के लिए तैयारी करते हुए विदेशी मदद के प्रयास के अंदर ही वो अफगानिस्तान में काबुल के अंदर स्वर्ग सिधारे थे। उनकी वहां पर समाधि भी है और छतरी भी है। उनके बेटे थे राव युधिष्ठिर जी, जो उस समय वो दो महीने के छोड़ कर गए थे। या राव युधिष्ठिर के कोई संतान नहीं थी, इसलिए उन्होंने Rao Balbir Singh जी को गोद लिया। बलबीर सिंह जी जो नहीं वो जीवाराम के पोते थे। जीवाराम राव तेज सिंह का भाई था, जिसको नांगल पठानी गांव का प्रशासक बनाया गया था। ये राव जीवाराम के ही दो पुत्र राव किशन सिंह और राव रामलाल नसीबपुर की लड़ाई के अंदर शहीद हुए थे। राव किशन सिंह बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर और बहुत ही अच्छे मैनेजर थे। उन्होंने ही जो नहीं सारी लड़ाई को मैनेजमेंट किया था और देश की आज़ादी के लिए वो देश के ऊपर कुर्बान हो गई। राव युधिष्ठिर के भी कोई संतान नहीं हुई तो उनकी रानी सूरज कौर ने Rao Balbir Singh को जो नहीं वो गोद लिया। आज हम Rao Balbir Singh के बारे में ही बताएंगे। Rao Balbir Singh का जन्म नांगल पठानी गांव के अंदर सन अठारह सौ चौरासी के अंदर राव शिवराज सिंह के घर हुआ। राव शिवराज सिंह के घर पर हुआ था। वो जीवा राम जी के ही इसी Rewari रियासत के खानदान से, इसी ब्लड से जो नहीं वो संबंध रखते थे। वो बड़े ही छह फीट उनकी हाइट थी, गोरा रंग था, मुछेरा चेहरा था और बड़ी टावरिंग पर्सनालिटी थी। उन्नीस सौ वो बहुत बड़े संगठनकर्ता भी थे, ऑर्गेनाइजर भी थे। उन्नीस सौ दस के अंदर उन्होंने Rewari के अंदर अहीरों की एक पंचायत बुलाई और पहली बार जो नहीं अहीर यादव क्षत्रिय महासभा का उन्नीस सौ दस के अंदर निर्माण किया। वहीं से जो नहीं इस क्षेत्र के अंदर जागृति पैदा हुई और अहीर भाइयों के अंदर एकता शुरू हुई। उसी से मैं रामपुरा उसका जो आज भी हरियाणा की राजनीति में एक का एक प्रमुख केंद्र है, ये शुरुआत Rao Balbir Singh जी से ही होती है। उन्नीस सौ चौदह और उन्नीस सौ अठारह के बीच के अंदर फर्स्ट वर्ल्ड वार था। अंग्रेजों ने भारत को आज़ादी देने का वादा किया था। सर छोटू राम, राव बहादुर बलबीर सिंह, मोहम्मद अली जिन्ना, जवाहरलाल नेहरू, सरदार पटेल और महात्मा गांधी सभी ने इस आश्वासन पर कि आज़ादी मिलेगी अंग्रेजों का साथ दिया था। इसलिए Rao Balbir Singh ने भी अहीर वीरों को जो अपनी फौज के अंदर भर्ती करवाया। इसके फलस्वरूप उनको राय बहादुर का खिताब मिला, O B E order of British Empire का खिताब मिला, उनको पांच मुरबे जमीन भी मिली, ऑनरेरी कैप्टन का खिताब मिला, लेफ्टिनेंट गवर्नर पंजाब के जोनी काउंसिल का उनको सदस्य बनाया गया। वो जोनी अपने समय के एक बहुत बड़े नेता थे। फिर जोनी हरियाणा के पंजाब के अंदर उस समय ज्वाइंट पंजाब होता था जिसके उनतीस जिले थे। पंजाब के अंदर पहली बार उन्नीस सौ दिसंबर उन्नीस सौ बीस के अंदर विधानसभा के लिए चुनाव हुए। उस टाइम उसको लेजिस्लेटिव काउंसिल कहते थे। Rao Balbir Singh ने चुनाव लड़ा और वो चुनाव जीत गए। पहली बार उन्नीस सौ बीस के अंदर एमएलए बने। आठ जनवरी उन्नीस सौ इक्कीस को पहली बार पंजाब लेजिस्लेटिव काउंसिल बनी थी। उन्नीस सौ तेईस के अंदर उन्होंने फिर चुनाव लड़ा, लेकिन वो स्वराज पार्टी के टिकट से उन्होंने चुनाव लड़ा था, लेकिन यूनियनिस्ट पार्टी के राव पोप सिंह से वो चुनाव हार गए। उन्नीस सौ छब्बीस में उन्होंने हिंदू महासभा के टिकट पर चुनाव लड़ा और राव पोप सिंह को हराकर फिर दोबारा जो वो एमएलए बने। उन्नीस सौ तीस के अंदर फिर उन्होंने राव पोप सिंह को हराया। उन्नीस सौ सैंतीस के अंदर हिंदू महासभा से वो फिर जो है एमएलए बन गए और अठारह जनवरी उन्नीस सौ इकतालीस को जब लाहौर के अंदर वो स्वर्ग सिधारे तो उस वक्त भी वो सीटिंग एमएलसी थे। उनको उन्होंने जोनी अपने इस इलाके के लिए की बहुत सेवा की है। वो लोगों के दिलों के अंदर रहते थे और वो एक बहुत बड़े संगठन करता थे, लोगों को ऑर्गेनाइज किया।
वो बड़े धार्मिक प्रवृत्ति के आदमी थे। उन्होंने भागवत भक्ति आश्रम यहाँ स्थापित किया। अनेक जो शिक्षण संस्थाएं उन्होंने स्थापित की और चलाई। अहीर कॉलेज Rewari के निर्माण में उनका बहुत बड़ा योगदान है। इस इलाके के अंदर एजुकेशन फैलाने का श्रेय Rao Balbir Singh को ही जाता है। और यही कारण है कि आज तक सौ साल के बाद भी रामपुरा हाउस की चौधर अहीरवाल के अंदर ऐसे की ऐसी है। Rao Balbir Singh के बाद उनके पुत्र, वो भी दत्तक पुत्र थे, राव वीरेंद्र सिंह जी हरियाणा के दूसरे मुख्यमंत्री बने। अब राव वीरेंद्र सिंह जी के पुत्र जो है नी, राव इंद्रजीत सिंह जी, वो भी सेंटर में मंत्री हैं और रामपुरा हाउस की चौधर को कायम रखे हुए हैं। Rao Balbir Singh ने जब फौज के अंदर आदमियों को लगवाया तो उन्होंने प्रथम विश्व युद्ध के अंदर विदेशों के अंदर उनको वो गए, अंग्रेजों का लड़ाई जीतवाई। इससे उनको बहुत बड़ा एक्सपोजर मिला और इस इलाके के अंदर पैसा भी आया और एजुकेशन का भी महत्व लोगों के समझ में आया और इलाका दिन दुगनी और रात चौगनी उन्नति करने लगा। Rao Balbir Singh जो है वो बहुत बड़े सोशल रिफॉर्मर थे। वो मदन मोहन मालवीय के भी मित्र थे और अपने समय के जो नहीं वो सामाजिक सोशल रिफॉर्मर भी थे। उनकी पांच बेटियां थी, उनमें से एक बेटी जो नहीं बाई सुमित्रा बाई जी थी। सुमित्रा बहन जो है नी वो पहली हरियाणा के आज़ादी के आज़ादी के बाद पहली हरियाणा की या पंजाब की ऐसी एमएलए है जो उन्नीस सौ सत्तावन के अंदर सर्वसम्मति से Rewari से जो इसको एमएलए चुना गया था। उनको एजुकेशन क्षेत्रीय शिक्षा के विकास के लिए पद्मश्री इनाम भी मिला था। वो जो नहीं सामाजिक कार्यकर्ता थी और लेडीज एजुकेशन के लिए उन्होंने स्त्री शिक्षा के लिए इस इलाके के अंदर बहुत बड़ा काम किया है। राव वीरेंद्र सिंह जी जो नहीं वो उनके दत्तक पुत्र हैं। उनकी राव जो नहीं बलबीर सिंह जी अप, एक अपनी रानी निहाल कौर के नाम एक वसीयत लिख के मिले गुजरे थे। उसी वसीयत के अनुसार राव रानी निहाल कौर ने 1945 के अंदर राव वीरेंद्र सिंह जी को गोद लिया था। वो उस समय आर्मी के अंदर ब्रिटिश आर्मी में कैप्टन थे। उन्नीस सौ सैंतालीस में उन्होंने इस्तीफा दे दिया। उन्नीस सौ उनचास में वो आईपीएस में भी सिलेक्ट हो गए थे, लेकिन उन्होंने नौकरी नहीं की और अपनी जायदाद को संभाला और अपने खानदान के नाम को आगे बढ़ाया। Rao Balbir Singh जो है ये थी भाइयों मोटा मोटा Rao Balbir Singh जी के बारे में। इसलिए अगर आपको ये वीडियो पसंद आए तो कृपया वीडियो को जो नहीं शेयर भी करना, चैनल को सब्सक्राइब करना ना। जय हरियाणा और जय हरियाणवी, जय हिंद। ओहो।